पॉजिटिव इन्टीजर्स दैट डिवाइट 1 8 9 0 इन्टो 1 7 0 इन्टो 1 3 0 और नॉट डिविजबल भाई 45 आपको नंबर्स क्या गिवन है वह गिवन है 1 8 9 0 इन्टो 1 7 0 इन्टो 1 3 0 आपसे पूछ रहा है कि वो कितने सारे नंबर्स है जो इस पूरे नंबर को डिवाइट कर रहा है जो 45 से डिविजबल नहीं इसका क्या मतलब है कि आपको टोटल फैक्टर निकालना है इसमें से जो 45 के मल्टिबल में नहीं है तो सबसे पहले आप क्या करो इस पूरे नंबर में टोटल नंबर फैक्टर निकाल दो वो कैसे निकालते हो इसको smallest फैक्टर में ब्रेक कर दो तो आप इस नंबर को क्या लिख सकते हो 1 8 9 इन्टो क्या लिख सकते हो 10 170 को आप लिख सकते हो 17 into 10 and 119 13 को आप लिख सकते हो 13 into 10 119 89 को आप easily break कर सकते हो यह 3 से divisible है तो 3 into क्या लिख होगे 63 63 को 3 से divide करोगे तो 3 into 21 हो जाएगा 21 को फिर 3 से divide करो तो 3 into 7 यह number होगा यह क्लिए रहा तो इस number को factor आपको मिल गया 3 to the power 3 into 7 10 को आप लिखो 2 into 5 17 को आप क्या लिख सकते हो simply 17 इस 10 को आप break कर दो 2 into 5 13 को as it is and 10 को 2 into 5 यहां से आप लिख सकते हो 3 to the power 3 हम सभी को एक साथ club कर देते हैं 2 यहां पे 1 2 और 3 तो 2 भी 3 times आया है 5 कितनी बार है यहां पे 1 और यहां पे 2 और यहां पे 3 तो 5 भी आपका 3 times आ रहा है उसके बाद आपके पास है 7 एक बार उसके बाद है 17 और उसके बाद है 13 तो total number of factors कितना जाएगा आपका simply हो जाएगा 4 into 4 into 4 into 2 into 2 into 2 देखो total number of factors हम कैसे निकालते हैं अगर X to the power A into Y to the power B into Z to the power C हो तो total number of factors क्या होता है A plus 1 into B plus 1 into C plus 1 अगर यह आपको नहीं पता है तो इस वीडियो का लिंक मैंने आई बटन में देदिया वहाँ पे जाकर आप देख सकते हो तो यहां पे एक number exceed करके हमने सबको multiply कर दिया तो यह आएगा total number of factors यह कितना होगा 4 into 4 16 16 into 4 64 और 64 into 8 तो यह आएगा 64 into 8 और यह आएगा 512 तो इस number का total number of factors कितना है 512 यह तो आपको मिलिए total number of factors अब आप वो factors निकालो जो 45 के multiple में हो और total में से subtract कर दो तो आपको वो factor में जाएंगे जो 45 के multiple में नहीं है तो इसी पर number पर आप focus करो देखो 45 कब बनेगा जब आप लिखोगे 3 to the power 2 into 5 तो यहाँ पर इस factor को एक बार और rearrange कर लो तो यह 3 to the power 2 into लिख दो 5 एक बच जाएगा 3 to the power 1 उसके बाद बच जाएगा 2 to the power 3 into यह बच जाएगा 5 to the power 2 into 7 into 17 into 30 नौ यह number किसके एक वल है यह तो 45 के है तो आप इसको लिख लो 45 45 उसके बाद आपको number कैसा मिलेगा तो मिलेगा यह number जहाँ पे आप लिखोगे 2 to the power 3 into 3 to the power 1 into 5 to the power 2 into 7 into 17 into 13 देखो यहाँ तो यह 45 है इसमें आपको जितने तरीके से आप factor form कर सकते हो बाद की बचे हुए number से उसमें अगर आप 45 से multiply करोगे तो जितना भी factor हैगा वो 45 के multiple में होगे तो आपको क्या करना है कि यह जो remaining number है इसमें कितने factor हो वो आप निकाल लो और उतना ही आपको number मिलेगा जो 45 के multiple में होगा तो इसमें total number of factors कितना मिलेगा आपको इस number में अगर total number of factors निकालोगे तो यह 3 से एक ज्यादा तो 4 1 से एक ज्यादा तो 2 5 से एक ज्यादा तो 3 उसके बाद 2 इंटू 2 इंटू 2 यह आपको मिल जाएगा 4 इंटू 2 तो 8 इंटू 2 16 32 64 64 इंटू 3 यह इंपलाई 192 टाइप से आप number form कर सकते हो इस particular number से और उसमें अगर आप 45 से multiply करो तो total आपको 192 factor ऐसे मिलेंगे जो 45 के multiple में होगा लेकिन आपको निकालना क्या है जो 45 से divisible नहीं होगा तो total number factors वो कैसे मिल जाएगा आप total में से 512 में से वो सारे number subtract कर दो जो 45 के multiple में था और वो कितना था 192 तो यहां से value कितना आएगा यह 0, यह 2 और यह हो जाएगा 3 तो यह total 322 numbers आएगा जो 45 के multiple में नहीं होगा देखो यह point को समझना की है हमने क्या किया 45 को एक साथ कलब कर लिया 3 to the above 2 into 5 से और बागी जो numbers था उसको हमने देख लिया कि यह कितने factor form कर सकते हैं तो यह total 192 factor form कर सकते हैं 192 type से factor में अगर आप 45 से multiply करोगे तो वो 45 के multiple करोगे So I hope you have doubt clear है So thanks for watching the video If you like the video Do subscribe the channel And share the channel with your friends